हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिवानी। स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। दोस्तों, होली आने वाला है और होली में तो सभी के घर में पुआ ज़रूर बनता है। तो आपने मैदे का पुआ खाया होगा, गेहूँ के आटे का पुआ खाया होगा, पर आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ चावल के आटे के पुए की रेसिपी। ये खाने में बेहद टेस्टी लगता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और Bell icon को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पुआ बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ले लिए एक कटोरी चावल का आटा, आधा कटोरी मैदा और एक कटोरी से थोड़ा सा कम चीनी ले लिए हैं और एक कटोरी दूध ले लिए। तो आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लें और उसी से आपको सभी चीज़ लेना है। और चार से पाँच इलायची को हम क्रश करके ले लिए हैं। तो चलिए अब हम इसका घोल बनाते हैं। तो उसके लिए एक बाउल में हम सभी चीज़ों को डाल देंगे, जैसे कि चावल का आटा, चीनी, मैदा सभी को डाल के और इसका हम घोल तैयार करेंगे। दूध आपको कम या ज़्यादा इसमें लग सकता है, तो अगर ज़्यादा लग रहा हो तो उसमें आप डाल सकते हैं। तो हम आपको बताएंगे किस तरीके का ये घोल होना चाहिए। तो इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल के और इसका एक गाढ़ा सा पहले घोल तैयार करेंगे। दोस्तों, दूध आपको उबला हुआ लेना है, कच्चा दूध नहीं लेना है और दूध जो है रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे, एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। और अगर आप एक बार में ज़्यादा दूध डाल देंगे इसमें लम्स पड़ने लगेंगे, जिससे कि पुआ अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेते हैं और उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, पुए का बैटर बन चुका है। आप देख सकते हैं इस तरीके का ये बैटर होना चाहिए। इसमें टोटल हमको डेढ़ कटोरी दूध का इस्तेमाल हुआ है। दूध आपको चावल के आटे के हिसाब से लग सकता है, किसी किसी चावल के आटे में कम दूध लगता है और किसी किसी में ज़्यादा लगता है। तो हमको डेढ़ कटोरी लगा है, आपको कम या ज़्यादा इसमें दूध लग सकता है। तो इसमें हम डाल देते हैं कूटी हुई इलायची और इसको अच्छे से कर देते हैं मिक्स। और ध्यान रखिएगा, बैटर ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके का बैटर आपको होना चाहिए। और इसको आपको तीन से चार मिनट तक अच्छे से फेंटना है ताकि चीनी जो है अच्छे से घुल जाए। तो दोस्तों, चीनी जो है अच्छे से घुल चुका है और पुए को बनाने के लिए बैटर भी रेडी है। तो चलिए अब हम फटाफट से पुआ बना लेते हैं। पुआ बनाने के लिए हम कढ़ाई में तेल को पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। अब हम गैस के फ्लेम को कर दिए है मीडियम और अब हम इसमें करछुल से आधा करछुल बैटर डाल देंगे। ये देखिए, एक बार में ही डाल देना है और इसको छोड़ देना, अभी बिल्कुल भी टच नहीं करना। आप देखिएगा अपने आप ये फूलने लगेगा। तो ये धीरे धीरे अपने आप फूलेगा और उसके बाद जब ये फूल जाए अच्छे से तब इसको पलटना है। और गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम ही रखना है, हाई पे बिल्कुल भी नहीं पकाएं। तो ये देखिए, धीरे धीरे आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये फूलना शुरू हो चुका है।
तो ये देखिए दोस्तों, ये पुआ अच्छे से फूल चुका है और एक तरफ से थोड़ा सा पक भी गया है। तो अब हम इसको पलट देते हैं और उसके बाद दोनों तरफ से हम इस पुए को पका लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से कलर आने तक इसको हम पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही पकाएं, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना पकाएं। और अगर पुआ फूल रहा है यानी कि बैटर जो एकदम परफेक्ट बना है, और अगर पुआ नहीं फूल रहा है यानी कि बैटर में थोड़ा सा गड़बड़ी हो गया है, जैसे कि बैटर गाढ़ा हो जाए या फिर पतला हो जाए तो ये पुआ नहीं फूलेगा। तो आपने तो देखा ही ये पुआ कितने अच्छे से फूला है। तो ये दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा पक चुका है, तो इसको हम पलट देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसको हम पलट देते हैं और आप देख सकते हैं दोनों तरफ से अच्छे से कलर आ चुका है। दोनों तरफ से ये पक भी चुका है क्योंकि हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकाए हैं इसलिए ये पक भी चुका है। तो चलिए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और एक और पुआ हम आप लोग को बना के दिखाते हैं। तो अब हम तेल में फिर से आधा करछुल बैटर डालेंगे और उसके बाद इसको हम फूलने देंगे आराम से। ये देखिए डाल दिए हैं और ये दे, आप देख सकते हैं दोस्तों धीरे धीरे ये अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इसको पलट देते हैं और दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको हम पका लेंगे। ये देखिए इसको भी हम पलट दिए हैं और इसको भी हम थोड़ा सा पका लेते हैं, मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। तो ये लीजिए दोस्तों, दूसरा पुआ भी बन चुका है। आप देख सकते हैं दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो अब हम इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं और बचे हुए बैटर से भी हम पुआ बना लेते हैं। उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, chawal ke aate ka pua बन चुका है। तो आपने मैदे का पुआ और गेहूं के आटे का पुआ तो कई बार खाया होगा, पर एक बार chawal ke aate ka pua ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोग को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, Share कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।